Hello guys, this is Tushar and welcome to Spectre Strength. दोस्तों, ये जो वीडियो है वो पिछले वीडियो का कंटिन्यूएशन है। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि vitamin d3 का इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों इतना इंपॉर्टेंट है ह्यूमन बॉडी के लिए। और इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि vitamin d3 के symptoms किसको होते हैं, डेफिशिएंसी के symptoms किसको होते हैं, डेफिशिएंसी किन लोगों को हो सकती है, सप्लीमेंटेशन ज़रूरी है या नहीं, और भी बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा आज। तो शुरू करते हैं vitamin d3 के कमी के symptoms से। तो अगर आपको vitamin d3 की डेफिशिएंसी है तो आपकी इम्यूनिटी जो है वो वीक होने लगेगी, बार बार कॉमन कोल्ड होना, इन्फेक्शंस होना, ये सब बढ़ जाएगा। अगर कोई घाव हुआ है तो जल्दी घाव भरेगा नहीं, पकने लगेगा। और भी रीज़न हो सकते हैं, लेकिन vitamin d3 की कमी के कारण भी हो सकता है। इसके अलावा सुस्ती सुस्ती आना, नींद बहुत ज़्यादा आना, खासतौर पे विंटर सीजन में और रेनी सीजन में जब सन बाहर नहीं निकलता है, सन एक्सपोजर बहुत कम हो जाता है, उसके कारण सुस्ती आ सकती है, वीकनेस लग सकती है। और जब सोने जाते हैं एक्चुअली नाइट में तब नींद नहीं आती, तो ये सिम्टम भी हो सकता है। इनडाइजेशन होना, यानी खाना बराबर से नहीं पच पाना, या फिर आंतों का इन्फेक्शन हो जाना, या फिर जो लोग वर्कआउट करते हैं उनका मसल लॉस जल्दी होना, या फिर अगर फैट लॉस करना चाहते हैं तो फैट लॉस नहीं होना बल्कि बढ़ते जाना। इसके अलावा कई लोगों को लोअर बैक पेन बहुत होता है, और पेन ऐसा होता है कि वो पूरे दूसरी तरफ भी फैलता है, हिप्स तक जाता है, लेग्स तक जाता है, रेडिएटिंग पेन होता है, खासतौर पे नाइट में। तो ये एक बहुत बड़ा सिम्टम है vitamin d3 की कमी का। इसके अलावा आपकी बोन्स वीक होना, बोन्स में पेन होना, जॉइंट्स में पेन होना, थोड़ा भी कोई हैवी एक्टिविटी कर ली, अगर ज़्यादा वेट उठा लिया या सीढ़ियों पे चढ़ उतर गए तीन चार बार तो पेन होने लग जाना, तो ये vitamin d3 की कमी के symptoms हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं किन लोगों को vitamin d3 की कमी हो सकती है। अगर आपका सन एक्सपोजर बहुत कम है, बहुत कम आप धूप में निकलते हैं, या फिर जब भी निकलते हैं तो पूरा ढक के निकलते हैं, या फिर सनस्क्रीन लगा के निकलते हैं, तो आपकी स्किन में vitamin d3 एब्जॉर्ब होगा नहीं, उसका प्रोडक्शन स्टार्ट होगा नहीं, क्योंकि सन रेज आपकी स्किन के अंदर तक जानी चाहिए उसके लिए। इसके अलावा अगर आपके पेट में स्टमक एसिड का लेवल बहुत कम है, उसके कारण भी vitamin d3 एब्जॉर्ब नहीं होता, क्योंकि उसके एब्जॉर्प्शन के लिए ढेर सारा एसिड चाहिए पेट के अंदर। किसी भी विटामिन या मिनरल के एब्जॉर्प्शन के लिए एसिड चाहिए पेट के अंदर। तो अगर आपका एसिड लेवल कम है तो भी आपको vitamin d3 की कमी हो सकती है। अगर आपकी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल की कमी है, अगर आप बहुत ही लो फैट डाइट पे चले गए, कोलेस्ट्रॉल बिल्कुल हटा दिया डाइट से, तो भी आपको vitamin d3 की कमी हो सकती है, क्योंकि vitamin d को D3 में कन्वर्ट करने के लिए कोलेस्ट्रॉल चाहिए। कोलेस्ट्रॉल के साथ ही vitamin d अपने एब्जॉर्बेबल फॉर्म में आता है और बॉडी उसको यूज कर सकती है। अगर आपकी स्किन डार्क कलर्ड है, उनको भी vitamin d3 की कमी हो सकती है, क्योंकि डार्क कलर्ड स्किन के लोगों में मेलानिन ज़्यादा बनता है स्किन में, और उस मेलानिन के कारण सन रेज पेनिट्रेट नहीं कर पाती स्किन को डीप अंदर तक, और vitamin d3 अगर स्किन में बनेगा नहीं तो उसकी डेफिशिएंसी होने लगेगी बॉडी में। अगर आपको पेट या आंतों का कोई इन्फेक्शन हुआ है, उसके कारण भी vitamin d3 के एब्जॉर्प्शन में प्रॉब्लम आ सकती है। और साथ ही में जो विमेन है वो प्रेग्नेंट है, तो उस प्रेगनेंसी के कॉम्प्लिकेशंस के कारण हार्मोन्स का फ्लक्चुएशन होता है, जिसके कारण vitamin d3 के एब्जॉर्प्शन में प्रॉब्लम आ सकती है। इसके अलावा जो न्यू बॉर्न बेबीज़ है या इन्फेंट्स है, उनमें भी vitamin d3 की कमी अक्सर देखी जाती है।
अगर उनमें vitamin d3 की कमी है तो डॉक्टर खुद रेकमेंड करते हैं उनको सप्लीमेंटेशन। एक बीमारी होती है जिसको बोलते हैं रिकेट्स, जिसमें हड्डियां बहुत कमज़ोर रह जाती है, ईजिली बेंड हो जाती है। तो उस बीमारी को दूर रखने के लिए vitamin d3 बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बच्चों में। इसके अलावा अगर किसी की रेडियोथेरेपी चल रही है या कीमोथेरेपी चल रही है कैंसर पेशेंट्स के केस में खासतौर पे, तो उनको भी डी थ्री के एब्जॉर्प्शन में प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि वो केमिकल्स जो है, वो ट्रीटमेंट जो है vitamin d3 एब्जॉर्ब करने से रोकता है। अगर किसी को हाइपर पैराथायरॉयडिज्म है तो उस कंडीशन में भी vitamin d3 एब्जॉर्ब होगा नहीं, क्योंकि पैराथायरॉयड हार्मोन ज़रूरत से ज़्यादा जब बनता है तो vitamin d3 के एब्जॉर्प्शन को ब्लॉक करता है। याद रहे, मैं थायराइड की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं पैराथायरॉयड की बात कर रहा हूँ। तो जिन लोगों को वो कंडीशन है वो लोग समझ जाएंगे, थोड़ा सा डिफरेंस है। थायराइड का काम और पैराथायरॉयड का काम एक दूसरे के अपोजिट होता है। इसके अलावा जो लोग एंटी साइकोटिक ड्रग्स पे हैं, यानी कि कोई मेंटल डिसऑर्डर है उनको और जिसके लिए वो दवाइयाँ ले रहे हैं, तो ऐसे लोगों को भी vitamin d3 की कमी देखने को मिल सकती है, क्योंकि वो दवाइयाँ जो है vitamin d3 के एब्जॉर्प्शन को ब्लॉक करती हैं। अगर किसी को किडनीज का इन्फेक्शन है या फिर किडनी में कोई डिसऑर्डर है, कोई प्रॉब्लम है, तो भी उसको vitamin d3 की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन डी टू का डी थ्री के अंदर जो कन्वर्जन होता है वो किडनीज में ही होता है। तो अब बात कर लेते हैं vitamin d3 के sources की। तो सन जो है ऑब्वियसली बेस्ट सोर्स है vitamin d का। जब भी सनलाइट, खासतौर पे यूवीबी रेज हमारी स्किन को पेनिट्रेट करके डीप लेवल्स तक जाती है, डीप लेयर्स तक जाती है, तो वहाँ पे vitamin d का कन्वर्जन स्टार्ट हो जाता है vitamin d3 के अंदर। तो एग है, egg yolk vitamin d3 का बहुत अच्छा सोर्स है। इसके अलावा डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे कि दूध हो गया, दही हो गया, पनीर हो गया, ये काफ़ी अच्छे सोर्स है vitamin d3 के। इसके अलावा जो ऑर्गन मीट है, फैटी फिशेस हैं जैसे कि सैमन, मैकरल, ट्यूना, ये डी थ्री के काफ़ी अच्छे सोर्स हैं। मशरूम भी vitamin d3 का बहुत अच्छा सोर्स होते हैं, जैसे कि शिटाकी मशरूम्स आते हैं, बटन मशरूम्स आते हैं, बहुत अच्छा सोर्स है vitamin d3 का। तो अब बात करते हैं इसका डोजेज कितना होना चाहिए, भले ही नेचुरल sources से हो या सप्लीमेंटेशन से हो, डोज कितना होना चाहिए, टोटल vitamin d3 कितना जाना चाहिए आपकी बॉडी में। तो उसका मिनिमम लेवल है एक एडल्ट के लिए 600 I U's, 600 international units बोलते हैं। और अगर आपकी एज 70 से ऊपर है तो आपको ज़रूरत है 800 आई यूज़ की पर डे, सिर्फ मेंटेनेंस के लिए। ये जो है RDA value है, यानी कि रिकमेंडेड डेली अलाउंस वैल्यू है, जो कि गवर्नमेंट डिसाइड करती है। अब आ जाते हैं सप्लीमेंटेशन पे कि इसका सप्लीमेंटेशन ज़रूरी है या नहीं। अगर आपको डेफिशिएंसी है तो डॉक्टर रेकमेंड करेगा सैशे या फिर जेल्स, दोनों ही आते हैं 60,000 आई यूज़ में, यानी कि 60,000 आई यू का एक सैशे या फिर एक जेल आता है, जो कि हफ्ते में एक बार लेना होता है। और वो डॉक्टर बताएगा कि आपको कब तक लेना है, depending upon your deficiency levels. आपको चार हफ्ते लेना है, छः हफ्ते लेना है, आठ हफ्ते लेना है, बारह हफ्ते लेना है, वो डॉक्टर बताएगा आपको। इसके अलावा टैबलेट्स भी आती है जो कि टू थाउजेंड आई यूज़ की आती है, वो आप ले सकते हैं, डेली बेसिस पे ले सकते हैं, लेकिन तीन महीने से ज़्यादा न लें। तीन महीने के बाद आप ब्रेक दें, दो से तीन महीने का, उसके बाद आप ब्लड टेस्ट करवाएं। अगर अभी भी कम आ रहा है तो आप कंटिन्यू करें, नहीं तो उसको बंद कर दें। और अगर किसी को बहुत ज़्यादा ही डेफिशिएंसी है तो डॉक्टर उसको इंजेक्शन देते हैं, एक शॉट लगता है जो कि होता है सिक्स लाख आई यू का, छः लाख आई यू का एक इंजेक्शन लगता है जो कि मंथ में एक बार लगता है।
वो डॉक्टर डिसाइड करता है ये कब तक लगेगा, यूजुअली उसकी ज़रूरत पड़ती नहीं है। दोस्तों अब बात करते हैं किसको vitamin d3 ज़्यादा कंज्यूम नहीं करना है। तो जिन लोगों को हाइपर कैल्सेमिया है, यानी कि ब्लड में कैल्शियम का लेवल बहुत ज़्यादा है, या फिर किडनी के अंदर कैल्शियम रिटेंशन हो रहा है, स्टोन्स बन रहे हैं कैल्शियम ऑक्सलेट के खासतौर पे, तो उन लोगों को vitamin d3 ज़्यादा कंज्यूम नहीं करना है, चाहे वो नेचुरल sources से हो चाहे वो सप्लीमेंटेशन हो। सप्लीमेंटेशन तो उनको लेना ही नहीं है। तो इन लोगों को अपने डॉक्टर की सलाह से ही vitamin d3 के sources को कंज्यूम करना चाहिए, क्योंकि अगर vitamin d3 ज़्यादा होगा बॉडी में तो ज़्यादा कैल्शियम वो एब्जॉर्ब करवाएगा आंतों से और आपके ब्लड का कैल्शियम लेवल बढ़ाएगा, जो कि आपको प्रॉब्लम दे सकता है आगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में केवल इतना ही। आपका कीमती समय देने के लिए थैंक यू सो मच. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि आपका एक लाइक यूट्यूब को ये बताने में मदद करता है कि ये वीडियो अच्छा है या नहीं और ये वीडियो दूसरों तक पहुंचाने लायक है या नहीं। तो प्लीज़ अगर आपको पसंद आया तो वीडियो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, ताकि जिन लोगों को vitamin d3 की कमी है या फिर कुछ symptoms हैं तो उनको भी नॉलेज मिल सके इस चीज़ का और वो भी अपना ब्लड टेस्ट करवाएं। और अगर आपके कोई क्वेश्चन हो, कमेंट हो, सजेशंस हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर ड्रॉप करिए। तो मिलेंगे हम जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सेफ रहिए, स्ट्रॉन्ग रहिए। This is Tushar signing off.